किसान भाइयों नमस्कार। किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं चना में कौन सी वो तीन तीन गलतियाँ हैं जिसके वजह से हमारी फसल की पैदावार रुक जाती है और चना में जो है उत्पादन किसान को बराबर नहीं मिल पाता है। आज इसी के संदर्भ में इस वीडियो के माध्यम से हम आपसे बात करने वाले हैं। किसान भाइयों, अगर आपको ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और वीडियो अन्य किसानों तक शेयर करिए, जिससे अन्य किसानों को भी आपके माध्यम से सटीक और सही जानकारी मिल सके। तो चलिए किसान मित्रों, वीडियो शुरू करते हैं। आज हम वो चीज़ जान लेते हैं जिसके चलते हमारा जो है बहुत ज़्यादा, बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है चने की खेती में, और किसान को जो लाभ मिलना चाहिए, जो उत्पादन मिलना चाहिए, वो लाभ नहीं मिलता है। और एक दो तीन छोटी सी गलतियों के वजह से, वो गलती क्या है आज इस वीडियो के माध्यम से हम पूरा आपको बताएंगे। तो मेरे किसान मित्रों से अनुरोध है कि वीडियो के लास्ट तक बने रहें, जिससे पूरी जानकारी जो है, सटीक जानकारी जो है आपको मिल सके। मेरे किसान मित्रों, पहली गलती क्या किसान भाई करते हैं कि चना में फूल निकलने का जब समय आता है कि फूल निकल रहा होता है, फूल निक, निकल रहा होता है, उस समय क्या करते हैं, पानी लगा देते हैं। अगर उस समय फूल निकलते समय अगर आपने चने में पानी लगा दिए तो क्या होता है कि चने की फूल निकलने की क्षमता जो है वो ख़त्म होने लगती है और चना जो है ग्रोथ करना स्टार्ट हो जाता है। और दूसरा चीज़ क्या होता है कि फूल जो है झड़ने लगते हैं, फूल भारी मात्रा में झड़ने लगते हैं। तो सभी किसान मित्रों से अनुरोध है कि चने में फूल निकलते समय बिल्कुल चने में पानी मत दें। अगर चने में पानी देना है तो फूल निकलने के 10-15 दिन पहले आप दे दीजिए, या कि जब चनों में घेंटियाँ बनना आरंभ हो जाती हैं, घेंटियाँ बनने लगती हैं, उस समय आप जो है चनों में आप पानी दे सकते हैं। लेकिन आप फूल बनने की प्रारंभिक अवस्था में पानी बिल्कुल मत दीजिए, उससे आपका जो है बहुत भारी मात्रा में आपका नुकसान होगा। किसान मित्रों, दूसरी सावधानी जान लेते हैं कि दूसरी गलती क्या कर बैठते हैं किसान मित्र जो है कि जब फूल निकलने का समय आता है उस समय जो है ग्रोथ वाली टॉनिक दे देते हैं। ग्रोथ वाली टॉनिक बहुत सारे हमने किसान मित्रों को देखे हैं, हर किसान मित्र तो नहीं करते हैं, लेकिन कुछ किसान भाई लोग जो है वो ग्रोथ वाली टॉनिक डाल देते हैं। फूल निकलते समय कोई भी चने में ग्रोथ वाली टॉनिक नहीं डालना है, जिससे क्या होगा, chane ki growth बढ़ने लगेगी। और हम सोच रहे हैं कि फूल उससे बढ़ेंगे तो फूल नहीं बढ़ते, बल्कि फूल जो है झड़ना शुरू कर देते हैं। तो किसान मित्रों से अनुरोध है कि जब चना में फूल निकलने लगते हैं, उस समय आप फूल वाली और फलियों वाली आप टॉनिक आप डालिए, फूल फलियाँ बढ़ाने वाली टॉनिक डालिए, जिससे फूल ना झड़े और फलियाँ बहुत बढ़िया बने और फलियों में दाने बहुत अच्छे आए। तो आपको उस समय ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करना है कि आपको कहीं मार्केट से लेके ग्रोथ वाली टॉनिक आप डाल देते हैं, जिससे आपका ये नुकसान हो जाता है। तो किसान मित्रों से अनुरोध है कि इसमें आपको विशेष कंसंट्रेशन करना है, विशेष आपको ध्यान देना है। चलिए किसान मित्रों, तीसरे गलती के संबंध में हम बात कर लेते हैं। तीसरी गलती क्या करते हैं किसान मित्र लोग जो है, जब चने में फूल का टाइम आता है तो फूल के टाइम में इल्लियों का प्रकोप बहुत ज़्यादा होता है और फूल के टाइम में इल्लियों का अगर प्रकोप हो गया तो उस समय क्या होता है कि फूलों की इल्लियाँ खा लेती हैं। फूलों की इल्लियाँ खा लेने से क्या होता है कि घेंटियाँ नहीं बन पाती हैं। तो फूल के टाइम में आपको बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी की आपको ये इल्ली मार दवाई की स्प्रे करना है। आप लगे तो Grofast organic diamond private limited की बहुत बढ़िया दवाई आती है, ग्रो जाए ग्रोविन सेवन, ग्रोविन सेवन का आप स्प्रे कर दीजिए। जैविक इल्ली मार दवाई है, इसको डालने से आपकी फसल में कोई भी प्रकार का नुकसान होगा, नुकसान नहीं होगा और लंबे समय तक आपकी फसल में इल्लियों कीड़ों का प्रकोप नहीं होगा। तो किसान मित्र जो है ये गलती जो कर लेते हैं कि इल्ली मार दवाई के स्प्रे नहीं करते हैं, भगवान भरोसे छोड़ देते हैं कि चलो ठीक है जो आना होगा सो आ जाएगा। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, जब आपके चनों में इल्लियाँ आपको दिखे तो इमीडिएट आपको जो है अच्छी क्वालिटी की आपको इल्ली मार दवाई डालना है। और दूसरा चीज़ ये देखिए कि इल्ली मार दवाई का रिजल्ट कितने दिन, अगर रिजल्ट आपका पंद्रह से बीस दिन भी है तो जब दोबारा जब घेंटिया बनने का टाइम आ, आता है तो घेंटिया बनने के टाइम में फिर एक बार जो है दोबारा आप इल्ली मार दवाई की स्प्रे आप करेंगे, जिससे आपकी फसल जो है स्वस्थ रहेगी। और जो घेंटियों में जो इल्ली लगती है, जो फूल के समय जो इल्लियाँ लगती है, फिर फूल के बाद फिर घेंटियों के समय जो इल्ली लगती है पंद्रह दिन बाद, तो बहुत किसान मित्र गलती कर लेते हैं कि एक बार फूल के समय दवाई डाल दिए, फिर इसके बाद दवाई डालना भूल जाते हैं। जस्ट पंद्रह सोलह दिन बाद, बीस दिन बाद फिर जब घेंटियाँ बड़ी बड़ी हो जाती हैं, घेंटियों में दाने अच्छे भरने लगते हैं, उस समय भी इल्ली लगती है, तो उस समय इल्ली के प्रकोप को ख़त्म करने के लिए आपको दोबारा फिर आपको इल्ली मार दवाई का आपको स्प्रे करना है, जिससे आपकी फसल बहुत बढ़िया आएगी, फसल में दाने अच्छे बनेंगे, दाने पुष्ट होंगे, दाने आपके बेजोड़ बनेंगे और आपकी उत्पादन क्षमता आपकी बढ़ जाएगी। किसान मित्रों, आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अन्य किसानों तक यह जानकारी आप भेजिए। आपके माध्यम से जो जानकारी किसानों को मिलेगी तो अन्य किसान भी जो है चने की फसल में बहुत बढ़िया लाभ ले पाएंगे, जिससे हर एक किस आपके माध्यम से और अन्य किसानों का भी उत्पादन क्षमता बढ़ेगी।
ओके मेरे किसान मित्रों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।